पुलिस मैदान दर्मशाला में 7-8 मंबर को होने वाली गलोबल इन्वेस्टर मीट से पहले दर्मशाला सहर नई रंग में नजर आएगा इसके लिए नगर निगम दर्मशाला ने कदम ताल शुरू कर दी है पार्किंग सहीत अन्य स्थनों के सुन्दी करने की दिशा में कारया शुरू कर दिया है वहीं बर्शा सालकों को भी नया रूप दिया जा रहा है गगल सित कांगडा एरपोर्ट में पुलिस मैदान तक कारया किया जाएगा इसमें फेशिंग लाइट समेक अन्य सुबीदाई मोहिया करवाए जाएगी पुलिस मैदान धर्मशाला में 7 ब 8 नुवंबर को होने बाली ग्लोबल इंवेस्टर मीट से पहले धर्मशाला शहर नए रंग पे नजर आएगा इसके लिए नगर निकम धर्मशाला ने कदम दाल शुरू कर दी है पार्कों पार्किंग सहित अन्य स्थानों के सुंद्री करण के दिशा में कारे शुरू कर दिया है वहीं बर्शाशाली काओं को भी नया रूप दिया जा रहा है गगल स्रित कांगरा एरपोर्ट से पुलिस मेदान तक कारे किया जाएगा इसमें फेंसिंग लाइट समेत अन्य सुभिधाय मुहिया करवाई जाएगी बहीं शहीत स्मार्क धरम स्थालस धित रेंशेल्टर को भी आकर्शक बनाय जा रहा है यहां बेंच स्थापित किया जा रहे हैं वहीं चुराहों पर होर्डिंग्स भी लगाय जाएगे इन्वेस्टर मीट में परधान मंत्री नरेंदर मोदी के उपसित होने की संभाबना है ऐसे में परधान मंत्री स्मेथ यहां आने बाले देश-बिदेश के निवेशकों को आकर्शित करने का प्रयास किया जा रहा है इसके लिए नगर निगम स्थित प्रवेश द्वार से पुलिस मेदान तक विशिर्ष सुविधाएं जुटाएंगी जबकि धरमशाला के कौतवाली बाजार समेथ स्मूचे शहर में ऐसी सुविधा मुहिया करवाई जाएगी इसके लिए 4 नवंबर तक का समयत आए किया गया है शहीत स्मार्क स्थित रेन शल्टर का भी काय कल्ब किया जा रहा है रेन शल्टर में जहां छट डाली जा रही है वहीं नए बेंच सापित कर दिये गए हैं इस बारे जब जिलादीश कांगरा राकेश कुमार प्रजापती से बात की गई तो उन्होंने कहा कि इन्वेस्टर मीट को लेकर शहर में सुन्दरी करण कारे चल रहा है और 3-4 नुवंबर तक सभी कारे को पूरा कर लिया जाएगा इसमें रेन शल्टर की दशा सुधारने के साथ पार्क ब पार्किंग स्थलों को भी आकरशिक बनाया जा रहा है जिलादीश ने कहा कि स्मार्ट सिटी धरमशाला का इन्वेस्टर मीट से पहले सुन्दरी करण का कारे पूरा कर ले जाएगा इसके लिए कारे यूद्स दर पर चला हुआ है जैसे कि आपको पता है साथ और आठ नॉबर को धरमशाला में ग्लोबल इंवेस्टर स्मीट का आयोजन किया जा रहा है इसको लेकर जो तैरिया है वो चली हुई है आपने खास के पर देखा हुआ है कि रोड्स के हमारे टारिंग की जा रही है और जो पुल इस गर्वन में आयोजन और नागुस का भी कारिय प्रक्ति पर है